सुरभि, शालू और शोभा तीनों गांव की रहने वाली होती हैं। सगी तो नहीं, लेकिन चाचा ताऊ के रिश्ते से ये तीनों बहनें होती हैं। तीनों की शहर में प्रभा देवी के बेटों से शादी होती है और वो अपने ससुराल में आ जाती हैं। आज से तुम तीनों मेरी बहुएं हो और अब यही तुम्हारा घर है। अम्मा जी, आप बोल तो ऐसे रही हैं जैसे हम कोनो बुड़बक नजर आते हैं आपको। हर शादी की है आपके बिटवा से हम तीनों ने, तो हम आपकी बहुरिया ही तो हुए ना, और ये नाते अब आपका घर हमार घर भी होगा ना। बहू, अगर तेरा बीच में बोलना खत्म हो गया हो तो मैं जो बोल रही हूँ वो तुम तीनों ध्यान से सुन लो। कहिए अम्मा जी। शहर में मेरी काफी इज्जत है, यहाँ मेरी कुछ सहेलियां भी आती रहती हैं, तो तुम तीनों कोई गड़बड़ मत करना कि कहीं तुम्हारी वजह से मेरी नाक कट जाए। प्रभा काफी सख्त होती है, लेकिन प्रभा अभी इस बात से बिल्कुल अनजान होती है कि उसकी बहुएं कोई ऐसी वैसी नहीं हैं, बल्कि गांव की जुगाड़ू बहुएं हैं। ऐसे ही एक बार प्रभा अपनी तीनों बहुओं के पास जाती है और उनसे कहती है, आज मेरी कुछ सहेलियां घर आ रही हैं तुम्हारे हाथ का खाना खाने और तुमसे मिलने भी। वो का है ना अम्मा जी, शादी के बाद तो हमको बिल्कुल सेलिब्रिटी जैसा महसूस हो रहा है। बहू, वो सेलिब्रिटी नहीं सेलिब्रिटी होता है, और तुझे ऐसा महसूस क्यों हो रहा है? तूने ऐसा क्या किया? आप समझी नहीं अम्मा जी, दीदी के कहने का मतलब है जब से हम तीनों की शादी हुई है ना, कोई ना कोई हमको बस देख नहीं आ रहा है। हमारे अम्मा बापू जी को हम तीनों कभी इतने अच्छे लगे नहीं ना, इसीलिए वो जो आप कहीं वैसा महसूस हो रहा है। अच्छा अच्छा ठीक है, तुम तीनों खाने की तैयारी करो, खाने में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए, खास लोग हैं वो मेरे। अपनी सास की बात सुनकर तीनों बहुएं रसोई में खाना बनाने चली जाती हैं। तुम दोनों को जो कुछ भी बनाना हो बना लेना, हम तो मुर्गी बनाएंगे और हम दम आलू बनाएंगे। ओहो, अब हम क्या बनाएं? अरे हाँ, हम जुगाड़ से अपनी पनीर की सब्जी बनाएंगे। तीनों खाना बनाने लगती हैं। कुछ देर बाद खाना तैयार हो जाता है और प्रभा की सहेली उर्वशी आ जाती है। काफी बात करने के बाद सब लोग खाना खाने बैठते हैं। हमारा नाम सुरभि है और हम बनाए हैं मुर्गी। हमारा नाम शालू है और हम आपके लिए बनाए हैं दम आलू। शोभा बहू, तूने कहीं चोखा तो नहीं बनाया ना फिर? अरे नहीं नहीं अम्मा जी, हम तो बनाए हैं पनीर। अरे प्रभा, तेरी बहुएं तो कुछ ज्यादा अतरंगी हैं, लेकिन कुछ भी कहो हैं तो बढ़िया। तीनों बहुएं खाना परोस देती हैं। उर्वशी जैसे ही पनीर खाती है तो मुंह बनाते हुए बोलती है, ये क्या है? किसने कहा ये पनीर है? बहू, इसमें पनीर का कम और बेसन का स्वाद ज्यादा आ रहा है। हाँ अम्मा जी, बेसन के गट्टे की ही तो है, है ना जुगाड़ू पनीर। हमको तारीफ मत दीजिए, बस कुछ पैसे दे दीजिएगा शगुन के।
अरे प्रभा, तेरी बहुएं पागल है, पनीर बोल के बेसन खिला दिया, मुझे एलर्जी है। हे भगवान, बचा लो मुझे। उर्वशी तुरंत वहां से चली जाती है। सब देखकर प्रभा को बहुत गुस्सा आता है। मैंने तुम तीनों को पहले ही कहा था कि कुछ भी ऐसा वैसा मत करना, लेकिन अकल कहाँ है? अकल की जगह तो बेसन के गट्टे ही हैं। इसी तरह प्रभा की तीनों बहुएं आए दिन कोई ना कोई जुगाड़ करके अपनी सास का खून जलाती रहती हैं। कुछ दिनों बाद सुरभि घड़ी की तरफ देखती है। अरे घड़ी तो रुकी हुई है, लगता है खराब हो गई है। कोई बात नहीं, अब घड़ी खराब हो गई है तो फेंकेंगे थोड़ी हम। चलो सुरभि, तुम लगाओ कोई जुगाड़। सुरभि घड़ी को पूरा खोल देती है और सुई निकालकर उसमें अपनी शादी की फोटो लगा देती है। कुछ देर बाद सुरभि का पति और सास वहां आते हैं तो घड़ी की तरफ देखते हैं।
माँ, यहाँ तो घड़ी लगी हुई थी ना? अरे नहीं नहीं, ये तो घड़ी ही है, लेकिन घड़ी के अंदर मेरी शादी की तस्वीर कैसे गई?
ये तो होल्ड प्लीज अम्मा जी, ये टैलेंट ओनली हमरा है। खराब घड़ी को फ्रेम बना दिया ना। मेरा तो सर दुखने लगा। अरे बहू, ये इतनी महंगी घड़ी थी और ये खराब नहीं हुई होगी, इसके सेल खत्म हो गए होंगे। तू अपना जुगाड़ लगाने से पहले दिमाग लगाकर कुछ पूछ लिया करना।
हद होती है सुरभि किसी बात की। हमारे घर में हर चीज बहुत महंगी है, लेकिन जब से तुम तीनों बहनें आई हो ना शादी करके, महंगी और सस्ती में फर्क करना मुश्किल हो गया है।
रोज की डांट, घर वालों के तानों के बाद भी तीनों बहुओं के जुगाड़ की गाड़ी धीमी नहीं हुई थी। कुछ दिनों बाद पूरा परिवार पड़ोस के घर में हो रहे फंक्शन में जाता है। हाय हो दादा, इतना बड़ा फंक्शन और वो भी बच्चा पैदा होने की खुशी पर। अम्मा जी, आपको शर्म तो नहीं आ रही होगी ना? आपके तीनों तीनों बिटवा की शादी हुई है, वो भी दाल चावल पर निर्भर होके। बहू, तुम तीनों की शादी ना गांव में हुई थी, शहर आने के बाद भी मैंने ग्रैंड पार्टी दी थी और अब भी तुम मुझे बोल रही है। हमारे पड़ोस के घर में ही फंक्शन है, तब तो रात में जो खाना बच जाएगा वो घर ले जाएंगे। सब लोग पार्टी एंजॉय करने लग जाते हैं और एंजॉय करने के बाद वापस घर आकर सो जाते हैं। अगली सुबह प्रभा और प्रभा के बेटे तैयार होकर नाश्ते के लिए बैठते हैं। तीनों बहुएं गर्मा गर्म पुलाव लेकर आती हैं। अरे वाह बहुओं, आज सूरज कहाँ से निकला? आज तुम तीनों ने तो कमाल ही कर दिया खाने में पुलाव। लेकिन एक बात तो बताओ, घर में बस आलू और गोभी ही थी, फिर इतनी सारी सब्जियों का पुलाव कैसे बनाया तुमने? अम्मा जी, शादी के बाद हमरा वजन बढ़ गया है, तो आप हमको हल्के में मत लिया कीजिए। ठीक है, नहीं ले रही हल्के में, लेकिन बताओ तो कि अब कौन सा जुगाड़ किया है? अम्मा जी, कल हम जिस फंक्शन में गए थे ना, वहां काफी खाना बच गया, तो हम मांग के ले आए और जुगाड़ से बना दिया पुलाव। बहू, तेरा दिमाग तो ठिकाने पे है ना, तू अपना जुगाड़ करने के लिए किसी से खाना मांग कर लाई है। लेकिन अम्मा जी, इस बार तो इतना बढ़िया जुगाड़ किया है शोभा ने, तो आप काहे इतना गुस्सा कर रही हैं? चुप कर तू, बड़ी आई अपनी बहन की वकालत करने के लिए। भगवान की दया से हमारे घर में सब है, हमें किसी चीज की कोई कमी नहीं है। आस पास के लोगों में इतनी अच्छी इज्जत है, लेकिन वो इज्जत भी तुम तार तार करने पर लगी हो। अपने जुगाड़ के चलते किसी दिन तुम अपने मायके में मिलोगी। समझा रही हूँ बहुत प्यार से, जुगाड़ करना बंद कर दो।
गांव की बहुओं के बढ़ते जुगाड़ की वजह से अब प्रभा का सब्र टूटने लगा था और अब बारिश का मौसम शुरू हो गया था और आए दिन बारिश होती रहती है, जिस वजह से घर के दरवाजे ठीक से काम नहीं कर रहे थे। घर के दरवाजे कितने महंगे, लेकिन बरसात की वजह से सब सील रहे हैं, ठीक से बंद भी नहीं होता है। अरे दीदी, हम जो गांव में करते थे वो करते हैं ना, मशीन का तेल डाल देते हैं, इससे दरवाजा ठीक से खुलेगा भी और बंद भी हो जाएगा। लेकिन अम्मा जी को पता चला कि फिर हम कौन जुगाड़ करे हैं, तब तो फिर हमें मायके से ससुराल आने के लिए जुगाड़ करना पड़ेगा। बात तो सही कह रही है शोभा, लेकिन ये समस्या भी बड़ी है ना, बाथरूम का दरवाजा भी ठीक से बंद नहीं हो पाता। एक काम करते हैं दीदी, राम का नाम लेकर जुगाड़ करते हैं, जो होगा देखा जाएगा। तीनों बहुएं फिर से मिलकर अब हर दरवाजे पर मशीन का तेल डाल देती हैं। प्रभा की जब नींद खुलती है और वो अपने कमरे से दरवाजा खोलकर बाहर आती है तो उसका दरवाजा ठीक से काम कर रहा होता है। अरे ये दरवाजा तो बिल्कुल ठीक हो गया। प्रभा जाकर सबके साथ बैठ जाती है। आज तो कमाल ही हो गया, मेरे कमरे का दरवाजा तो बिल्कुल ठीक हो गया। पहले हर बार इसी टाइम बुलवाना पड़ता था दरवाजे वाले को, वो ठीक करके जाता था। अम्मा जी, ये कोई कमाल नहीं बल्कि ये आपकी गांव की बहुओं का ही जुगाड़ है। क्या मतलब? ये दरवाजा तुम्हारे किसी जुगाड़ से ठीक हुआ है? और नहीं तो क्या, बरसात में अक्सर दरवाजा टाइट हो जाता है तो जुगाड़ के लिए हम उसमें मशीन का तेल डालते हैं, जिससे वो बिल्कुल ठीक हो जाता है। अम्मा जी, अभी तक आप तारीफ कर रही थी, अब हमको सुनाने मत लगना कि काहे हमने जुगाड़ किया। बहू माना कि मैं थोड़ी सख्त मिजाज की हूँ, लेकिन इतनी भी नहीं। तुम लोगों का आज जुगाड़ ठीक था तो मुझे क्यों परेशानी होगी, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि तुम फिर काम कम और जुगाड़ ज्यादा करने लग जाओ। ओहो, धन्य भाग हमारे। अरे अम्मा जी, हम तीनों कान तरस गए थे आपके मुंह से तारीफ सुनने के लिए। आज तो आप हम तीनों का दिन बना दियो। तीनों बहुएं अब और भी ज्यादा खुश हो गई थीं क्योंकि अब उन्हें तारीफ जो मिल गई थी। ऐसे ही दिन निकल रहे थे। एक शाम अमन की कमर में बहुत ज्यादा दर्द हो रहा था।
माँ, मेरी तो कमर का दर्द रुक ही नहीं रहा। ऐसा लग रहा है कि मैं कहीं दर्द से ही ना मर जाऊं।
तू चिंता मत कर, अभी हम डॉक्टर के पास चलते हैं, दवाई लेगा तो ठीक हो जाएगा।
माँ, मैं पहले ही डॉक्टर को दिखा चुका हूँ, लेकिन दवाई का भी कोई असर नहीं हो रहा है।
अरे पहले बताना चाहिए था ना आपको, हमारी बहन है शालू, वो उल्टी पैदा हुई थी, अभी उसकी एक लात खा लीजिए, सारा दर्द गायब हो जाएगा। बहू अभी तू जुगाड़ मत ही दे, देख रही है ना मेरे बेटे की हालत। सुरभि अपनी सास की बात को अनसुना करके अपनी बहन को बुला लेती है और वहां पूरा परिवार ही जमा हो जाता है। नहीं बहू, कोई लात नहीं मारेगा मेरे बेटे को। अम्मा जी आप बहुत चिंता करती हैं, थोड़ा धीरज रखिए। शालू अपने जेठ जी को एक जोरदार लात मारती है, अमन बहुत जोर से चिल्लाता है।
आ, मेरी कमर!
ये भगवान, मेरा बेटा। बहू अगर मेरे बेटे को कुछ भी हुआ ना, मैं तुम तीनों को ही नहीं छोड़ने वाली।
अरे नहीं माँ, पता नहीं क्यों अब पहले से कम दर्द लग रहा है।
हमारे जुगाड़ के साथ साथ ये देसी नुस्खा भी है।
मुझे नहीं पता था बहू कि तुम तीनों के जुगाड़ की कभी मैं इतनी तारीफ भी करूंगी, लेकिन वाकई आज तो तुम तीनों ने कुछ अलग किया है। इसी के साथ अंत में प्रभा कुछ अपनी बहुओं के जुगाड़ की आदत डालती है और उसकी तीनों बहुएं कुछ अपनी सास के रंग में ढलती हैं। हम तो भाई जैसे हैं वैसे रहेंगे, हम तो बिल्ली का रास्ता काटने पर रुक जाते हैं, ततैया काट जाए तो चाबी घिसकर लगाते हैं, हम हैं जुगाड़ू बहू। तो आप लोग हमका कमेंट में बताइए कि आपको ये कहानी कैसन लगी।